अब भी हमने ये सिखा कि हम 11 to 19 के भी जो भी डिजिट है अगर हमें उसे किसी नंबर से मल्टिप्लाई करना हो तो हम किस तरह से करेंगे वो सीखने के बाद हम मूव करेंगे next technique की तरह जो नंबर 100 और 1000 के closest नंबर है उन्हें आपस में मल्टिप्लाई करना हो तो हम किस तरह से करेंगे यहाँ पर कुछ नंबर दिये गए हैं 1,2 और 2 step में cover up करेंगे हम जो closest नंबर है 100 और 1000 के उसे किस तरह से मल्टिप्लाई करेंगे तो first question है यहाँ पर कि 97 को मल्टिप्लाई करना है 94 से तो 97 और 94 100 का closest नंबर है यह तो first step है कि हमें distance find out करना है कि जो भी नंबर दिया गया यहाँ पर वो 100 से कितने distance पर है यह है minus 3 distance पर और यह है minus 6 distance पर 100 से छोटे है नंबर तो हम इसे minus में evaluate करेंगे यह 100 से minus 3 कम है और यह 100 से minus 6 कम है तो first step हुआ कि हमने सबसे पहले distance find out करना है कि 100 से उस नंबर का जिसको multiply करना है उन numbers का जो distance है वो कितना है तो हमने find out कर लिया कि इनका distance कितना है 100 से अब हम इनका cross difference निकालेंगे 97 में से 6 minus करेंगे और अगर हम 94 में से 3 minus करेंगे तो जो भी difference रहेगा इनका आपस में तो वह similar रहेगा मतलब कि अगर 97 में से 6 minus कर दे तो 91 और 94 में से 3 minus कर दे तो भी same difference रहने वाला 91 तो हम यहाँ पर लिखेंगे first step में 91 100 है तो 2 zeros ठीक है next step रहेगा कि जो भी हमारे पास number है difference करने के बाद distance निकालने के बाद जो भी number हम लोगों के पास आया है हम उसे multiply करेंगे 3 multiply 6 या 6 multiply 3 तो 6 multiply 3 18 हम इसमें 18 प्लस करतेंगे 191 1 8 हम जो यहाँ पर sign है numbers के साथ उसे भी consider करेंगे क्योंकि minus minus plus होता है इसलिए ये plus के 18 है ठीक है next question हमारे पास 98 को multiply करना है 88 से अगर हम इसका 100 से difference देखे तो ये minus 2 और इसका difference है minus के 12 है ना इसके बाद 2 zeros है 86 नहीं है ये 8600 है उसके बाद हमने जो भी number है माइनस करके आया है उन्हें multiply करना है 12 तूजा 24 मैंसे डारेक्ट ली करेंगे 24 क्योंकि मुझे पता है इसके बाद 2 zeros है अगर मैं इसको add करूंग क्यों 105 को multiply करना है 113 से 105 प्लस 5 अगर इसका 100 से distance देखे तो ये plus 5 है और ये plus के 13 है ना अब इनको cross multiply करें हम इनका cross distance देखे तो प्लस में है 5 प्लस 13 18 13 प्लस 5 18 तो ये 11800 ठिक है अब इनको multiply करें 13 5 जा 65 अब इसमें 65 एड़ कर देते हैं प्लस के है निशान तो 118 65 next question है हमारे पास 97 को multiply करना है 108 से 97 का distance है 100 से माइनस के 3 और 108 का distance है प्लस के 8 इसका distance देखे तो 97 प्लस 8 105 108 माइनस 3 105 सेम रिजल्ट है 105 अब हम इन दोनों को multiply करें इसके बाद 00 है तो तो माइनस के 3 इंटू प्लस के 8 24 माइनस के 24 क्योंकि 1 साइन माइनस का यहाँ पे तो माइनस के 24 105 00 में से 24 हम लोग माइनस करेंगे क्योंकि माइनस साइन कंसीडर हो रहा है यहाँ पर तो हम यह माइनस करना पड़ेगा यहाँ आपने देखा होगी हमने डिरेक्ट एड़ किया था मैंने यहाँ पर डिरेक्ट ऐसे ही लिख दिया था इसको क्योंकि मुझे पता था कि 8600 में 24 एड़ करेंगे तो 8624 आएगा steps को कम करने के लिए time बचाने के लिए मैंने इसको डिरेक्ट एड़ कर दिया था यहाँ भी डारेक्टी एड हो रहा थो तो next question में आए माइनस करना अगर आप इसको डारेक्ट ऐसे करके लिख देते तो यह आपका answer रोंग होता हमने इसे डारेक्ट ऐसे करके लिखना क्योंकि जो sign है वो minus का consider हो रहा है हम इसे यहाँ से minus करेंगे तो यहाएगा 10476 तो देखा आपने कि अगर कोई भी number 100 के closest है तो हम इसे कितने easily multiply कर सकते हैं 100 के close number को हमने multiply करना सिखा कि हम उन numbers के कैसे आपस में multiply करेंगे अब हम सिखते हैं कि जो number 1000 के closest है हम उन्हें किस टरह से multiply करेंगे सेम प्रोसेस है करने का जिस तरह से हमने 100 के closest number को आपस में multiply करा था सेम प्रोसेस रहेगा कि जो 1000 के closest number है उसे उसी तरह से multiply करेंगे तो आईए करके देख लेते हैं कुछ examples यहाँ पर first example दे रखा है कि 997 को 985 से multiply करना है तो अगर हम इनका 1000 से distance देखे 997 को 985 का तो इसका distance है minus के 3 और इसका distance है minus के 15 ठीक है अब हम इनका cross distance देखे तो मैं 985 में से minus 3 कर रही हूँ क्योंकि इसका calculate करना easy है तो यह आएगा 982 तो 1000 है यहाँ पर तो जो zeros रहेंगी वो 3 रहेंगी ठीक है अब इनकी आपस में multiply करना इनको तो 15 3 तो 45 माइनस के 3 और माइनस के 15 है तो जो sign रहेगा वो plus का रहेगा तो 45 इनको plus करना है तो 982045 कई स्टूडेंट ऐसा करते हैं कि direct ठीक है 98245 अगर आप इसको ऐसे calculate कर देंगे तो आपका answer रहेगा यहाँ पर आप इसे 0 को consider कर लीजे और जो भी multiply करके आएगा इन numbers को वो आप उसमें एड कर देंगे तो 1007 को 1018 से multiply करना है अगर इनका distance देखे 1000 से तो यह plus 7 है और यह plus के 18 है तो इनका distance देख लेते हैं आपस में कितना है 1007 में 18 add करें तो हमारे पास आएगा 1025 तो यहां 1025 000 अब 1025 000 अब इनका आपस में multiply करते हैं कि हम आपस में multiply करें तो 18 7 जा 126 तो 126 इसमें add करेंगे तो 1025 126 next question है यहां पर हमारे पास 1013 को multiply करना है 992 से 1013 को अगर हम multiply करें 992 से तो क्या results रहेंगे हम लोगों के पास अगर मैं इसका distance देखा जाए 1000 से तो यह plus के 13 है और यह minus के 8 है अगर 992 का distance देखा जाए तो यह minus के 18 है तो इनका आपस में जो distance है वो 1005 अगर हम 13 में से 8 minus करें तो 5 अगर 992 में 13 add करें तो अभी हमारे पास जो result रहेगा 1005 रहेगा और इसके बाद जो 0s है वो 3 0s है तो अब हम इनका multiply करेंगे अपस में 13 को 8 से multiply करेंगे तो 104 13 adds of 104 अब हम 104 यह minus के हैं हमारे पास क्यूंकि जो sign है plus minus माइनस होता है तो जो sign है वो minus का हम लोग यहां पर calculate करेंगे और अब इसे minus कर देंगे 6 9 8 4 0 0 1 आप चाहो तो अपनी औरली कैलकुलेशन भी कर सकते हो अगर इन questions पर इस speed math पर अच्छे से practice करेंगे तो आपकी जो औरली कैलकुलेशन है बड़ी easy हो जाएगी और आप इसे without any step जैसे मैंने यह step यहां पर लिखा यह step यहां पर लिखा आप without any step इन्हें easily calculate करके और जल्दी से answers को find out कर सकते हैं कर सकते हैं